नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर सिंह आपके बने YouTube channel Vikas study circle पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, Geography की अपनी पिछली क्लास में हम लोगों ने जो मानसून की उत्पत्ति से संबंधित संकल्पनाएं थीं, उसमें दोस्तों जो हमारी तापीय संकल्पना थी उस पर हम लोगों ने पिछली क्लास में बहुत अच्छे तरीके से चर्चा की थी। आज दोस्तों जो हमारा दूसरा भाग है उसका गतिक संकल्पना, उस पर आज हम लोग चर्चा करेंगे। तो दोस्तों आप लोग वीडियो के साथ अंत तक अवश्य बने रहें तथा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। दोस्तों देखिएगा मानसून की उत्पत्ति से संबंधित संकल्पनाएं, उसमें दोस्तों गतिक संकल्पना। तो दोस्तों देखते हैं इसके बारे में। दोस्तों गतिक संकल्पना का प्रतिपादन फ्लोन महोदय ने किया। फ्लोन महोदय ने किया। इन्होंने दोस्तों तापीय संकल्पना का खंडन करते हुए गतिक संकल्पना पर, पर प्रकाश डाला। तो दोस्तों इन्होंने जो हमारी तापीय संकल्पना था, तापीय दोस्तों संकल्पना थी, उस पर उसका दोस्तों इन्होंने खंडन किया और अपनी नई जो संकल्पना गतिक संकल्पना है उसको इन्होंने इस पर प्रकाश डाला या उसका प्रतिपादन किया। दोस्तों इस मत के अनुसार मानसून की उत्पत्ति वायुदाब एवं वायुदाब पेटियों में खिसकाव से होता है। दोस्तों जो हमारी तापीय संकल्पना थी उसमें आपने देखा कि जो अरब सागर से उठने वाले मानसून या जो बंगाल की खाड़ी से उठने वाले मानसून किस प्रकार कार्य करते हैं, तो उसमें दोस्तों उन पर चर्चा की गई थी। लेकिन इन्होंने क्या कहा है कि जो तापीय संकल्पना थी उसको उन्होंने नकार दिया और इन्होंने नया मत दिया। उसके अनुसार दोस्तों ये कह रहे हैं कि वायुदाब एवं वायुदाब पेटियां जो होती हैं उन, उनमें दोस्तों खिसकाव के अनुसार जो मानसून है उस पर प्रभाव इसका ही पड़ता है वायुदाब का। और वायुदाब वायुदाब पेटियां जो हैं जिधर इनमें दोस्तों जो परिवर्तन होता है या जिधर ये खिसकती हैं उसी अनुसार दोस्तों मानसून का निर्माण होता है और मानसून उसी प्रकार कार्य करता है। आगे दोस्तों देखिएगा, चित्र के माध्यम से समझते हैं दोस्तों। आपको पता ही होगा ये हमारी कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ दोस्तों कर्क रेखा और जो साढ़े तेईस डिग्री साउथ अक्षांश रेखा हमारी मकर रेखा। दोस्तों जो हमारी जीरो डिग्री विषुवत रेखा है इस पर दोस्तों पिछली क्लास में हमने चर्चा की, जो दोस्तों उत्तरी गोलार्ध की ओर से पवनें आती हैं और दक्षिणी गोलार्ध से, ये दोस्तों आपस में विषुवत रेखा पर जब टकराती हैं तो इसी क्षेत्र में दोस्तों जो विषुवत रेखी क्षेत्र है इस पर दोस्तों निर्माण होता है I T C Z का। I T C Z ये मैंने पिछली क्लास में आपको बहुत अच्छे तरीके से बताया। जो I T C Z है अंतः उष्ण कटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र, इसका निर्माण होता है। और दोस्तों इसका निर्माण जब होता है इसमें ही दोस्तों जो पाँच डिग्री नॉर्थ हमारी अक्षांश रेखा है और पाँच डिग्री साउथ अक्षांश रेखा, इसके मध्य जो क्षेत्र बनता है ये विषुवत रेखा दोस्तों, विषुवत रेखा वाला क्षेत्र, इसे दोस्तों बोला जाता है शांत मेखला, शांत मेखला या डोलड्रम। इसे दोस्तों जो पाँच डिग्री नॉर्थ से पाँच डिग्री साउथ के मध्य जो क्षेत्र है इसे डोलड्रम या शांत मेखला बोला जाता है। इसमें दोस्तों जो ये क्षेत्र बनता है, यह क्षेत्र होता है निम्न दाब का क्षेत्र, निम्न दाब पेटी का क्षेत्र होता है। यह चीज़ आप लोग ध्यान रखें। इनके अनुसार दोस्तों जो हमारे फ्लोन महोदय थे, इनके अनुसार इनका कहना यह है कि जो ये I T C Z वाला क्षेत्र है या शांत मेखला वाला क्षेत्र है, या दोस्तों विषुवत रेखा पर जब सूर्य विषुवत रेखा पर लंबवत होता है तो दोस्तों यह क्षेत्र विषुवत रेखा के इर्द गिर्द बनता है। लेकिन जब सूर्य उत्तरी गोलार्ध में हमारे कर्क रेखा पर लंबवत होता है तो ये क्षेत्र जो है वह कर्क रेखा पर विस्थापित हो जाता है या कर्क रेखा पर इसका स्थानांतरण हो जाता है। और दोस्तों जब कर्क रेखा पर इसका स्थानांतरण होता है, उसी में दोस्तों जो हमारी जो दोस्तों दक्षिण पश्चिम मानसून हमारा है, अरब सागर वाला मानसून, तब यह दोस्तों यह इसका निर्माण होता है। और जब दोस्तों ये जो क्षेत्र है I T C Z वाला, यह मकर रेखा पर लंबवत होता है। जब सूर्य दोस्तों मकर रेखा पर लंबवत होगा तो जो क्षेत्र है इनके अनुसार ये क्षेत्र दोस्तों जो है मकर रेखा की ओर स्थानांतरित या विस्थापित हो जाएगा। और इस दोस्तों जब यह क्षेत्र इसमें मकर रेखा पर विस्थापित होगा तब भारत में दोस्तों जो हमारा उत्तर पूर्वी मानसून है वह उसका विकास होगा या उसका उदय होगा। तो इनका कहना यही है कि जिस प्रकार दोस्तों सूर्य का स्थानांतरण, सूर्य दोस्तों अगर कर्क रेखा पर लंबवत होगा तो यह क्षेत्र जो है यह कर्क रेखा की ओर विस्थापित हो जाएगा और जो जब जो सूर्य है वह मकर रेखा पर लंबवत होगा तो यह क्षेत्र जो है वह मकर रेखा की ओर विस्थापित हो जाएगा और उसी अनुसार भारत का मानसून या अन्य देशों का मानसून जो है इसी पर निर्भर करेगा। तो आगे हम लोग देखते हैं, देखिएगा दोस्तों, विषुवत रेखीय क्षेत्र में उत्तरी व दक्षिणी व्यापारिक पवनें जब आपस में मिलती हैं तब I T C Z inter tropical convergence zone या अंतः उष्ण कटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र का विकास होता है। मैंने पिछली क्लास में आपको इस पर बहुत अच्छे तरीके से बताया था। दोस्तों इस क्षेत्र का जो निर्माण होता है विषुवत रेखा के समीप पाँच डिग्री उत्तर से लेकर पाँच डिग्री दक्षिण तक शांत मेखला या डोलड्रम स्थित है। विषुवत रेखा के समीप दोस्तों पाँच डिग्री उत्तर से लेकर पाँच डिग्री दक्षिण तक शांत मेखला या डोलड्रम स्थित है। यहाँ पर विषुवत रेखीय पछुआ पवनें प्रवाहित होती हैं। यहाँ पर दोस्तों विषुवत रेखीय जो पछुआ पवनें हैं ये प्रवाहित होती हैं। आगे दोस्तों देखिएगा, अंतः उष्ण कटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र या I T C Z एक निम्न दाब की पेटी है, यह एक गतिक पेटी है। दोस्तों मैंने चित्र में जब बताया जो पाँच डिग्री नॉर्थ से पाँच डिग्री साउथ तक का क्षेत्र I T C Z वाला क्षेत्र, यह दोस्तों जो क्षेत्र है वह निम्न दाब का क्षेत्र है और यह क्षेत्र दोस्तों एक गतिक पेटी है। जो ये पेटी है, क्षेत्र है, यह गतिक है, इसका स्थानांतरण उस तरफ होता है जिधर तापमान अधिक होता है। मैंने आपको बताया कि जो तापमान अधिक जो है होगा वह किधर होगा? जब दोस्तों सूर्य जिस जिस दोस्तों जो गोला, गोलार्ध में लंबवत होगा उसी तरफ़ दोस्तों जो हमारा तापमान है वो अधिक होगा। अगर सूर्य उत्तरी गोलार्ध में लंबवत है तो उत्तरी गोलार्ध में जो है तापमान अधिक होगा। अगर सूर्य दक्षिणी गोलार्ध में लंबवत है तो जो तापमान है वो दक्षिणी गोलार्ध में या मकर रेखा पर अधिक होगा। तो दोस्तों ये कह रहे हैं कि जो गतिक पेटी है उस इसका स्थानांतरण उसी तरफ़ हो, होता है जिधर तापमान अधिक होता है। जब दोस्तों सूर्य उत्तरायण होता है तब सूर्य की किरणें उत्तरी गोलार्ध में लंबवत पड़ती हैं और उत्तरी गोलार्ध में तापमान अधिक हो जाता है। अतः I T C Z उत्तर की ओर विस्थापित हो जाता है। मैंने आपको बताया वही दोस्तों लिखा हुआ है। जब सूर्य उत्तर उत्तरायण होता है तब सूर्य की किरणें जो है उत्तरी गोलार्ध में लंबवत पड़ती हैं और उत्तरी गोलार्ध में तापमान अधिक हो जाता है। अतः I T C Z जो है अंतः उष्ण कटिबंधी अभिसरण क्षेत्र वह दोस्तों उत्तर की ओर विस्थापित हो जाता है। आगे दोस्तों देखिएगा, दोस्तों जो यह I T C Z कर्क रेखा की ओर या उत्तरी गोलार्ध में विस्थापित हो जाएगा, इससे दोस्तों वायुदाब पेटियों का खिसकाव उत्तर की ओर होता है तथा विषुवत रेखी पछुआ पवनें दक्षिण पश्चिम मानसून के रूप में भारत में प्रवेश करती हैं। जब दोस्तों पिछली क्लास में मैंने जब आपको जो हमारा पहला इसकी संकल्पना थी तापीय संकल्पना, उस पर हम लोगों ने चर्चा की तो उसमें आपको बताया था जो हमारा अरब सागर का मानसून है वह दोस्तों दक्षिण पश्चिम मानसून के रूप में भारत में प्रवेश करता है। और इनके अनुसार दोस्तों जब जो हमारी ये निम्न वायुदाब पेटी है या दोस्तों उत्तर की ओर कर्क रेखा की ओर विस्थापित होती है तो दोस्तों जो विषुवत रेखी पछुआ पवनें हैं या दक्षिण पश्चिम मानसून के रूप में भारत में प्रवेश करती हैं। यह दोस्तों यह अरब सागर वाली जो अरब सागर वाला मानसून है उसके बारे में दोस्तों ये बात कर रहे हैं। और दोस्तों जब सूर्य की किरणें दक्षिणी गोलार्ध में लंबवत पड़ती हैं तब I T C Z जो क्षेत्र है यह दक्षिणी गोलार्ध की ओर स्थानांतरित हो जाता है और उत्तर पूर्वी मानसून का विकास होता है। जब दोस्तों जो I T C Z क्षेत्र है यह दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा की ओर और स्थानांतरित होता है तब दोस्तों भारत की बात की जाए तो उत्तर पूर्वी मानसून का विकास होता है। जो उत्तर पूर्वी मानसून है दोस्तों इसका विकास होता है जब ये जो I T C Z क्षेत्र है वह दक्षिणी गोलार्ध की ओर स्थानांतरित हो जाता है। दोस्तों जो जो I T C Z क्षेत्र है यह दोस्तों शीतकाल में पवन पेटियों का खिसकाव दक्षिणी गोलार्ध की ओर होता है। शीतकाल में दोस्तों जो ये पवन पेटियां हैं यह दोस्तों दक्षिण गोलार्ध की ओर स्थानांतरित होते हैं और ग्रीष्मकाल में दोस्तों यह उत्तरी गोलार्ध की ओर स्थानांतरित होता है। अर्थात दोस्तों जब ग्रीष्मकाल में जो हमारा विषुवत जो दक्षिण पश्चिम मानसून है, अरब सागर वाला मानसून, या दोस्तों इसका उदय होता है ग्रीष्मकाल में, और शीतकाल में दोस्तों जो हमारा उत्तर पूर्वी मानसून है इसका विकास होता है। यह चीज़ आप लोग ध्यान रखिए। इनका कहना यही है कि जो विषुवत रेखी जो निम्न दाब पेटी है या I T C Z क्षेत्र है, उसका दोस्तों स्थानांतरण जिस जिस दिशा में होगा या जिस दोस्तों गोलार्ध में होगा, उसी तरफ़ दोस्तों उसी के अनुसार मानसून का उदय होगा या मानसून का विकास होगा। आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को जो हमारी दूसरी दोस्तों संकल्पना थी उसको दोस्तों आप लोगों को समझ में आया होगा। दोस्तों आप लोग वीडियो को एक से दो बार देखें तो आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ जाएगी। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। दोस्तों मिलते हैं इसके आगे अपने अगली क्लास में, तब तक के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।